प्रेगनेंसी में मुझे कुछ चीजे जो हैं वो बिलकुल पसंद नहीं आती हैं हे गाईज ऐसी सेम बाते आपने बहुत बार सुनी होगी प्रेगनेंसी में ये चीजे बहुत कॉमन माना जाता है वीडियो के अंदर मैं तीन पॉइंट के उपर डिसकुस करूंगी पहला ये होगा कि प्रेगनेंसी में खाने पीने से रिलेटेड फूड आइटम्स मीठा नमकीन तीखा और खटी चीजों से रिलेटेड बाते करूंगी दूसरा पॉइंट होगा कि एक महिला के मूड में अचानक से क्या परिवर्तन आते हैं थर्ड पॉइंट होने वाला है आपके वजन वेट लॉस या वेट गेन से रिलेटेड कम्प्लीट में बाते करूंगी इन में से कुछ चीज़े आपको पसंद आएगी कुछ चीज़े बिलकुल भी पसंद नहीं आएगी जो भी आपका आंसर होगा ज़रूर कमेंट किजीगा मैं आप सबका इंतजार कर रहे हूँ हे गैज मैं आप सबके साथ श्वेता हूँ और आप देख रहे हैं प्राइम मॉम चानल पहली बार अगर आएए शन पर सब्सक्राइब किजीगा वीडियो में नापसंद वाली चीजे जो है उसे भी मैं बताऊंगी क्योंकि ओल्ड वैप्स ने ये कनेक्शन बताए हैं और सच भी माना जाता है इसे तो चली यहाँ पर बात करते हैं फॉस्ट पॉइंट के ऊपर हमारे फूड आइटम से रिलेटेड कभी किसी महिला को प्रेग्नेंसी के अंदर मीठी चीजे पसंद आती है कभी नमकीन कभी तीखी और कभी कभी सम्टाइम्स इवनिंग के समय में खटी चीजे ऐसा क्यों हो लेकिन यहाँ एक बार हम फैक्ट के उपर जान लेते हैं यह चीजे जैसा कि मेडिकल साइंस बताते हैं कि अगर एक महिला को प्रेग्नेंसी के अंदर किसी भी मंत के अंदर मीठी चीजे खाने का मन है इसका मतलब है उसे एक इंस्टेंट एनर्जी की जरूरत है इसलिए मी बहुत ज्यादा मीठी होते हैं मतलब कि ऐसे लगए कि चीनी और किसमिस होती है उसमें ज्यादा फर्क समझ में नहीं आता है इतनी मीठी अभी के टाइम में किसमिस आ रही है अब फिर से बात करते हैं हिसस के उपर की नमकीन या तीकी चीजे खाने का कब मन करता है जब बात करते हैं वेटमिन सीज होती है वो खटे फुड आइटम्स के अंदर होती है तो आप वो चीजे भी जैसे की सीजन के अनुसार से जो मार्केट में हमारे लोकल नजदीक बजार में जो फ्रूट्स मिलते हैं वो आप लीजिए बहुत ही हल्दी होते हैं बच्चे के कर बहुत ज़्यादा सीरियस होती है सुबह जब सोकर उठती है तो एक मॉर्णिंग सीखनेश एक ऐसी थकान जैसे ऐसा लगे कि कल पूरे दिन आपने कितना काम किया यह दो चार पांच किलोमेटर आप पैदल चले हो इस तरीके से एक थकान सुबह सुबह महसूस होना इसे मॉर्णिंग सीखनेश कहते हैं यह बिल्कुल नॉर्मल है लगभग 90% महिला है मॉर्णिंग सीखनेश को प्रेगनेंसी में एक्स्पीरियंस करती है और इस ते आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी जा रही है घबडानी की जरूरत नहीं है अब फिर से बात करते हैं थार्ड पॉ हो रहा है जरूर अपने डॉक्टर से मिलिए थैंक फूरो वसिंगे इस मिलती है कल की नई वीडियो में तब तक के लिए बाइवें टेक केर